हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Doubtnut live पे। और आज है हमारा PHOTOSYNTHESIS IN HIGHER PLANTS में lecture नंबर फाइव। ओके, तो अभी तक हमने बहुत सारी चीज़ें सीख ली है, बहुत सारी चीज़ें जान ली है। हम लाइट रिएक्शन को स्टार्ट कर चुके हैं। लाइट रिएक्शन में हमने सबसे पहला स्टेप ये जाना था कि कौन से अपने कॉम्प्लेक्स इन्वॉल्व हैं जो लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, जो कि अपने फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स और पिगमेंट सिस्टम्स थे। कौन कौन से पिगमेंट सिस्टम थे, एक बार इसको फिर से रिवाइज करेंगे, क्योंकि बच्चों ने कल बोला था कि सर हमें समझ तो आ गया है, लेकिन आप नेक्स्ट वाली क्लास में उसको एक बार फिर से रिवाइज कर देना, वो देखेंगे। फिर हमने कल नॉन cyclic Photophosphorylation पढ़ा था, एक बार उसको रिवाइज करेंगे। फिर आज हमारा जो टॉपिक है मेन cyclic Photophosphorylation, उस पर आएंगे, ठीक है। उसके बाद मैंने इसी टॉपिक से जहाँ तक हमने टॉपिक पढ़ लिए हैं, कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस लगाए हैं, तो उन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को हम करेंगे और बीच में अपनी बहुत सारी क्विजेस भी हैं, तो उनको इसको अटेंड करेंगे और lecture को एकदम स्मूथली लेके चलेंगे, ठीक है भाई, कोई दिक्कत होगी नहीं और बहुत आसान तरीके से आपको समझाया जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट जो हम हर बारी करते हैं कि class 12th का एक English medium का कोर्स लॉन्च हुआ है, ठीक है। इस कोर्स के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, देख लेते हैं क्या-क्या पॉइंट्स हैं। आप लोग क्लास 11th में हैं, लेकिन स्टिल कोई बात नहीं, चलो अगर आपके कोई जानने वाले हो तो आप उनको ये कोर्स के बारे में बता सकते हैं, रेफर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, notes prepared by teachers, NCERT previous year exams question का डिस्कशन होगा। बोर्ड्स में हमारा पिछले साल के क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो उन सबका यहाँ पे डिस्कशन होने वाला है, ठीक है। रिवीजन होगा, एग्जाम गाइडेंस, मोटिवेशन वगैरह क्लासेस लगेंगी और डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे होने वाली हैं। ओके, चलिए आगे आते हैं। यहाँ पे देखो, अगर कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहिए इस कोर्स के रिगार्डिंग तो यहाँ पे स्क्रीन पे एक नंबर है, ये नंबर आप उन्हें रेफर कर सकते हैं, ठीक है भाई। चलिए जल्दी से इस नंबर को नोट कर लीजिए, फिर हम आगे चलते हैं। ओके, अच्छा चलो यहाँ पे देखो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स, पिगमेंट्स के बारे में हमने बात कर ली थी, कौन कौन से पिगमेंट्स इन्वॉल्व थे। बेसिकली आज हम रिवीजन करेंगे। यहाँ पे देखो क्लोरोफिल वगैरह हमने सब पढ़ लिया था, आज हम यहाँ पे रिवीजन करेंगे यहाँ से फोटोसिंथेटिक यूनिट्स और पिगमेंट सिस्टम से। एक बार इसको देख लेते हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें थी। हमने बोला था कि हमारा जो लाइट रिएक्शन जो होता है इसमें डिफरेंट फेजेस होते हैं, जैसे कि light absorption, water splitting and release of oxygen. तो हमने तीनों फेजेस देख लिए हैं। हमने देखा था कि भाई कहाँ कहाँ पे लाइट एब्जॉर्प्शन हो रहा है, कहाँ पे वाटर स्प्लिट हो रहा है और वाटर स्प्लिट क्यों हो रहा है वो भी आपको हमने बताया था, ठीक है। और रिलीज ऑफ ऑक्सीजन जो है ये कहाँ पे हो रहा था ये भी हमने बताया था। लाइट रिएक्शन को इन ब्रीफ, इन ब्रीफ अगर हम बोले तो यहाँ पे मेनली होता क्या है, लाइट को यूज़ करके एटीपी एंड एनएडीपीएच बनाया जाता है। ये दोनों हमारे क्या हैं, बेसिकली एनर्जी मॉलिक्यूल्स हैं, इसके अंदर एनर्जी स्टोर्ड होती है और इन एनर्जी को यूज़ करके हम कार्बन डाइऑक्साइड को, कार्बन डाइऑक्साइड से ग्लूकोज बनाते हैं। तो लाइट रिएक्शन में हमने क्या करा, एनर्जी मॉलिक्यूल्स बना लिए और इन एनर्जी मॉलिक्यूल्स को बाद में हम यूज़ करते हैं डार्क रिएक्शन के अंदर। बेसिकली डार्क रिएक्शन क्यों कहते हैं, क्योंकि वो लाइट पे डिपेंडेंट नहीं होते, उनके अंदर उसको हम यूज़ करते हैं क्या करने के लिए भाई, कार्बन डाइऑक्साइड से ग्लूकोज बनाने के लिए, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले हमने बात करी थी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट सिस्टम्स की और यूनिट्स की।
है ना। ये यूनिट्स किसमें हेल्प करती हैं? लाइट को एब्जॉर्ब करने में। किस किस की बनी होती है? देखो यहाँ पे क्या क्या प्रेजेंट होता है, तो ग्रुप ऑफ पिगमेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं। ओके, ये लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और कन्वर्ट करते हैं किसके अंदर? केमिकल एनर्जी के अंदर। सब कुछ मैंने पिगमेंट्स यूनिट्स के बारे में बताया था, ठीक है। दो तरीके के होते हैं, फोटोसिस्टम 1 एंड फोटोसिस्टम 2, लेकिन इनका बेसिक स्ट्रक्चर सेम होता है। जैसे कि मैंने कहा था कि आप दो दोस्त हैं, आप दोनों दोस्त देखने में मतलब दोनों ह्यूमन ही हैं, बट क्या है, एक की हाइट लंबी है, एक की हाइट छोटी है, तो दोनों फोटोसिस्टम्स हो गए, बट एक की हाइट छोटी है तो उसको नाम कुछ, मतलब उसने कुछ और कह दिया, उसको 1 कह दो, जिसकी हाइट छोटी है उसने 2 कह दिया, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखो फोटोसिंथेटिक यूनिट्स में क्या-क्या होता है। तो यहाँ पे एक रिएक्शन सेंटर, और जल्दी से साथ-साथ बताते रहे करो। इस रिएक्शन सेंटर में क्या प्रेजेंट होता है भाई? क्लोरोफिल, क्लोरोफिल ए का मॉलिक्यूल। ये रिएक्शन सेंटर जो होता है किसका बना होता है? क्लोरोफिल ए का मॉलिक्यूल का, जो कि लाइट एब्जॉर्ब जब करता है, <laughs> जब ये लाइट एब्जॉर्ब करता है तो इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है। और ये बात मैंने कल भी क्लियर करी थी जब मैं नॉन cyclic Photophosphorylation पढ़ा रहा था भाई, कि जो इलेक्ट्रॉन रिलीज हो रहा है वो किससे रिलीज हो रहा है? क्लोरोफिल के सेंटर में प्रेजेंट होता है मैग्नीशियम आयन। इस मैग्नीशियम आयन से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, इस मैग्नीशियम आयन से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। ओके, और यहाँ पे क्या क्या होता है देखो, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है, एंटीना मॉलिक्यूल्स और we can say light harvesting molecules होते हैं। इनका क्या काम होता है कि ये एक्स्ट्रा, ये कह सकते हैं डिफरेंट वेवलेंथ की जो लाइट्स होती हैं उसको एब्जॉर्ब करके अपने मेन रिएक्शन सेंटर के पास भेजते हैं। खुद से इलेक्ट्रॉन्स नहीं निकालते, इनमें से इलेक्ट्रॉन्स नहीं निकलता, बल्कि अपनी लाइट जो होते हैं इन्होंने डिफरेंट फोटोन से जो एनर्जी एब्जॉर्ब करी होती है उसको ये रिएक्शन सेंटर के पास भेजते हैं, और वो रिएक्शन सेंटर उस एनर्जी को यूज करके अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करता है, और उसको कौन एक्सेप्ट कर लेता है? एक primary electron acceptor, primary electron acceptor, ठीक है। अच्छा, दो तरीके के थे अपने, कौन कौन से? फोटोसिस्टम 1 और फोटोसिस्टम 2, ठीक है। दोनों में डिफरेंस क्या था कि यहाँ पे हमने आपको बताया था कि यहाँ पे अपना जो क्लोरोफिल ए का मॉलिक्यूल है 1 के अंदर, ये लाइट को एब्जॉर्ब करता है 700 नैनोमीटर पे। हमने कहा था कि कैसे याद रखना है, देखो P S one, photosystem 1 पहले जो आता है हमेशा बड़ा होता है, या कह सकते हो जिसकी नंबर 1 पोजीशन होती है उसके ज़्यादा मार्क्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वेवलेंथ ज़्यादा है, और पी एस वन को, इसको हम पी एस सेवन हंड्रेड भी कहते हैं, ठीक है। बात करें फोटोसिस्टम 2 की, तो यहाँ पे जो क्लोरोफिल मॉलिक्यूल प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल ए जो यहाँ पे प्रेजेंट होता है रिएक्शन सेंटर में, ये एब्जॉर्ब करता है 680 नैनोमीटर की वेवलेंथ। इसको हम क्या कहते हैं? P S six eighty, P S six eighty.
और भी बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं, हम देखेंगे आगे जाके, उसके बारे में बात करेंगे। पी एस वन जो होता है हमारा कहीं ना कहीं कह सकते हो इनर सरफेस की तरफ प्रेजेंट होता है, पी एस टू जो होता है आउटर सरफेस पर प्रेजेंट होता है। बेसिक डिफरेंसेस हैं, हमने इसके बारे में डिटेल में बात करी थी, ठीक है। मेन हमारे लिए यहाँ पे देखो ये है Electron Transport चेन से स्टार्ट हो रहा है, फिर PHOTOPHOSPHORYLATION की बात करेंगे, पहले Electron Transport चेन देख लेते हैं। अच्छा, एक और पॉइंट जो हम कहना चाहेंगे, यहाँ पे एक और पॉइंट ऐड करना चाहेंगे, यहाँ पे अपने कुछ प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर तो होता ही होता है, साथ ही साथ और भी, और भी इलेक्ट्रॉन कैरियर्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है, ये देखो यहाँ पे ये पेज सिक्स एटी, सिक्स एटी वाला कौन सा होता है, सेकंड नंबर छोटा है, ये रहा प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, और बीच में यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे different type of P Q लिखा है, कॉम्प्लेक्सेस दिखे हैं, ये इलेक्ट्रॉन कैरियर्स होते हैं। क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को अपने से नेक्स्ट वाले पे कह सकते हो कॉम्प्लेक्स पे ट्रांसफर करते हैं। इलेक्ट्रॉन कैरियर्स का काम क्या है, नाम से पता लग रहा है, इलेक्ट्रॉन कैरियर्स, इलेक्ट्रॉन को कैरी करते हैं, आगे भेजते हैं, ठीक है भाई। तो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ने इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करा, उसको फिर इस वाले के पास भेजा, ठीक है। पी क्यू लिखा है यहाँ पे, बहुत सारे बच्चे हो सकता है आज नए हो तो उनका इसका मतलब नहीं पता, तो मैं यहाँ पे सबकी जो शॉर्ट फॉर्म्स लिखी हैं उसके बारे में हम लिख देते हैं। पी क्यू क्या होता है अपना, प्लास्टोक्विनॉन, प्लास्टोक्विनॉन, ठीक है। बात करें हम यहाँ पे साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स लिखा ही हुआ है, फिर उसके बाद आ रहा है पीसी, पीसी क्या होता है, प्लास्टोसायनिन, पीसी क्या है, प्लास्टोसायनिन। ओके भाई, चलिए आगे आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखो, नेक्स्ट यहाँ पे देखो पी सेवेंटी है, पी सेवेंटी का भी ये रहा प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, लेकिन यहाँ पे और भी इलेक्ट्रॉन कैरियर्स प्रेजेंट है। एफ डी क्या होता है, फेरेडॉक्सिन, एफ डी क्या होता है, फेरेडॉक्सिन, और यहाँ पे एन ए डी पी है लास्ट, ठीक है, एन ए डी पी यहाँ पे लास्ट होता है। तो यहाँ पे आपको जो ये दिख रही है सीरीज ऑफ इलेक्ट्रॉन कैरियर से जो पूरा रूट बन रहा है, इसी को हम क्या कहते हैं, Electron Transport चेन कहते हैं, Electron Transport चेन कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे दो दो हैं आपको दिख रहा है, पीएस सिस्टम दो दो हैं, कभी कभी एक के केस में भी बनती है, एक ही Electron Transport, सॉरी एक ही फोटो सिस्टम से भी बन जाता है Electron Transport चेन, जैसे कि हम यहाँ पे दिखा देते हैं आपको। एक मिनट रुकिए भाई, कहाँ गया, हाँ यहाँ पे देखो, यहाँ पे सिर्फ क्या है, एक फोटो सिस्टम है और यहाँ पे सीरीज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, तो ये पूरी की पूरी क्या बन गई, Electron Transport चेन बन गई। Electron Transport चेन कुछ भी नहीं है, बेसिकली क्या है, सीरीज है या कह सकते हैं कनेक्शन है किसका, इलेक्ट्रॉन कैरियर्स का, जो इलेक्ट्रॉन को ट्रांसपोर्ट करते हैं from high energy level to low energy level. और जैसे वो फ्रॉम हाई एनर्जी लेवल से लो एनर्जी लेवल पे जाता रहता है तो हर एनर्जी लेवल पे कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज करता है। जैसे कि अपन Chemistry में पढ़ते हैं कि जब किसी भी इलेक्ट्रॉन को या किसी भी यहाँ पे आप एटम होता है, इसको इलेक्ट्रॉन, इसको एनर्जी देते हैं तो उसका इलेक्ट्रॉन कहाँ पे चले जाता है, इस वाली स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में चले जाता है, और जब ये वहाँ से नीचे आता है तो क्या रिलीज करता है, एनर्जी रिलीज करता है। अब यूजुअली एनर्जी किस फॉर्म में रिलीज करते हैं, ल्यूमिनेंस जो होता है, है ना, लाइट की फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में रिलीज कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी क्या होता है, एनर्जी रिलीज करते हैं। अब उस एनर्जी का यहाँ पे क्या हो रहा है वो हमें जानना है, यहाँ पे क्या हो रहा है वो हमें जानना है, ठीक है। और वो मैं आपको बताऊंगा एकदम अच्छे से, तो बिल्कुल भी नर्वस नहीं होना कि बहुत मुश्किल चैप्टर है, समझ में नहीं आ रहा। बहुत आसान तरीके से इसको समझेंगे, कल भी हमने इसको बहुत आसान तरीके से समझा था, ठीक है। तो एक बार हम जल्दी से यहाँ पे आ जाते हैं, पहले कहाँ गया, एक मिनट, नॉन cyclic Photophosphorylation कर लेते हैं, ठीक है। चलो एक बार रिवीजन हो रहा है, जो बच्चों की पहली क्लास है अगर वो सिर्फ यहाँ पे नॉन cyclic Photophosphorylation पढ़ने आए हैं तो भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला स्टेप, पहली बात तो नॉन cyclic Photophosphorylation के अंदर अब यहाँ पे आज मैं डिफरेंसेस भी दिखाऊंगा between cyclic and non cyclic photophosphorylation, इसलिए यहाँ पे मैंने जानबूझ के इसको फिर से कवर करा है, ठीक है। नॉन cyclic Photophosphorylation के अंदर पी सिक्सटी यानी कि P S two, P seven hundred यानी कि P S one, pigment system one और पिगमेंट सिस्टम टू दोनों इन्वॉल्व होते हैं। तो यहाँ पे, यहाँ पे पी एस सेवन हंड्रेड और we can say P S one, एक मिनट भाई, चलो पी एस वन और पी एस सिक्स एट्टी यानी कि पी एस टू दोनों ही इन्वॉल्व होते हैं। In case of cyclic photophosphorylation हम देखेंगे कि वहां पे सिर्फ एक फोटो सिस्टम होता है, कौन सा होता है हम पता कर लेंगे। In case of non cyclic photophosphorylation electron जो होते हैं ये वापस ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं आते, या कह सकते हैं जहां से निकलते हैं इलेक्ट्रॉन जो होते हैं अपनी <coughs> does not return to, does not return to original place, ठीक है, यानी कि जहां से वो निकलते हैं वहां पे वापस नहीं आते। अभी हम यहाँ पे इसको देखते हैं और साथ साथ समझते भी हैं। चलो दो पॉइंट समझते हैं। यहाँ पे पी सिक्सटी है, पी सेवेंटी है। होता क्या है, सबसे पहले लाइट पड़ रही है। लाइट किस फॉर्म में आपने पढ़ा है, लाइट में अपने क्या होते हैं, एनर्जी पैकेट्स होते हैं जिसको हम फोटोन कहते हैं। Chemistry या Physics में पढ़ा होगा, Physics में पढ़ा होगा, फोटोन्स कहते हैं। फोटोन्स यहाँ पे पढ़ रहे हैं। साथ में यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, अपने रिएक्शन सेंटर के आसपास कौन से प्रेजेंट होते हैं molecules, antenna molecules. Antenna molecules क्या करेंगे, लाइट को एब्जॉर्ब करेंगे, साथ साथ क्लोरोफिल ए भी एब्जॉर्ब कर रहा है जो रिएक्शन सेंटर पे प्रेजेंट है। लाइट को एब्जॉर्ब करके यहाँ पे क्लोरोफिल ए जो प्रेजेंट है उसके मैग्नीशियम आयन से दो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। मैंने क्या बोला, क्लोरोफिल ए के अंदर जो मैग्नीशियम आयन प्रेजेंट है वहां से दो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। ये इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट होके एक हायर एनर्जी या कह सकते हैं हायर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास चले जाते हैं, जिसका नाम क्या है यहाँ पे ऐसी प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर लिख दिया। नाम नहीं है, कोई भी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है वो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पहुंच चुका है। अब हायर एनर्जी से जब ये इलेक्ट्रॉन कैरियर्स के थ्रू अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ से नीचे आएगा तो हर टाइम पे, हर स्टेप पे कह सकते हैं, हर सीढ़ी से उतरते हुए टाइम हर इलेक्ट्रॉन कैरियर के फॉर्म पे या कह सकते हैं स्टेजेस पे वो एनर्जी रिलीज करेगा। ठीक है, क्योंकि हाई एनर्जी पे है, हमने यहाँ पे पहले भी एक डायग्राम ड्रॉ करा था, जब ये हाई एनर्जी पे जाता है और फिर इलेक्ट्रॉन्स नीचे आते हैं तो एनर्जी रिलीज करते हैं। तो अभी हाई एनर्जी, हायर एनर्जी पे चला गया है, नीचे आएगा थ्रू इलेक्ट्रॉन कैरियर्स तो एनर्जी रिलीज करेगा। जैसे कि यहाँ पे देखो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर था, यहाँ से इलेक्ट्रॉन आया अपना किसके पास, पी क्यू के पास, प्लास्टोक्विनॉन के पास। ओके, उसके बाद साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास गया अपना इलेक्ट्रॉन। फिर उसके बाद यहाँ पे पीसी लिखा है, पीसी क्या था अपना, प्लास्टोसाइनिन। बार बार ही मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है, साथ साथ याद भी रखते रहो। पीसी क्या है, प्लास्टोसाइनिन। ओके, और ये पहुंच गया अब कहाँ पे, 700 के पास, 700 के पास। अब ध्यान से देखो, अभी हम यहाँ पे रुक जाते हैं, अभी हम यहाँ पे रुक जाते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकला, 700 पे चला गया, इलेक्ट्रॉन कहीं पे वापस आ रहा है? नहीं आ रहा। ऐसे तो क्या होगा कि भाई जो मैग्नीशियम आयन प्रेजेंट है ना क्लोरोफिल के अंदर, उसमें से इलेक्ट्रॉन निकलते रहेंगे निकलते रहेंगे, और एक टाइम ऐसा आएगा कि मैग्नीशियम के पास अपने इलेक्ट्रॉन्स बचेंगे नहीं। फिर उस केस का क्या होगा, उस केस में जो अपना रिएक्शन सेंटर है वो तो फिर डैमेज हो गया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स तो निकलेंगे ही नहीं, फिर आगे तो कम बनेगा नहीं। तो उस केस को कैसे ठीक करा जाए, चलिए बताइए, कुछ आइडिया है कैसे ठीक करते हैं? हमने आपको कल बताया था, ठीक है, कि एक और यहाँ पे कॉम्प्लेक्स वगैरह प्रेजेंट होता है, उसके बारे में हमने आपको बताया था। देख लेते हैं, पी एस टू के साथ, पी एस टू के साथ यहाँ पे देखो प्रेजेंट होता है एक कॉम्प्लेक्स जिसको हम कहते हैं ऑक्सीजन इवॉल्विंग, इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स, ठीक है। कहाँ पे प्रेजेंट होता है? पी एस टू के पास में। इसका फंक्शन क्या होता है, यहाँ पे प्रेजेंट होती है ऐसी एंजाइम जो वाटर से ऑक्सीजन को स्प्लिट निकल, मतलब बेसिकली निकालती है, ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स। तो इस कॉम्प्लेक्स में ऐसी एंजाइम होती है जो वाटर को ब्रेक करती है और ऑक्सीजन को वहां से निकालती है। अब वाटर को ब्रेक करने से होगा क्या, इस चीज को समझते हैं। यहाँ पे ये रहा वाटर, इसको ब्रेक किया तो यहाँ पे क्या निकलता है देखो, टू एच प्लस प्लस में टू इलेक्ट्रॉन्स, साथ निकलता है half O two, half O two. अगर मैं यहाँ पे क्या कर दूं, टू लिख दूं, तो ये कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा। और यहाँ पे अगर आप क्या कर दो, एक मिनट रुको, इसकी जगह टू रखने की जगह वैसे तो अगर लिख सकते हो तो यहाँ पे कितना कर दो, फोर कर दो, ये टू हो जाएगा, तो दो मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन हो गए। लेकिन ये करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा हौच पौच हो रहा है यहाँ पे, इसको हम हटा देते हैं, इसको हम हटा देते हैं, रुको।
चलो इसके आगे बस यहाँ पे टू लगा देते हैं। ये अपना पहले वाला रिएक्शन था। अब मान लो पहला वाला वाटर मॉलिक्यूल ब्रेक हुआ, दूसरा वाला फिर से वाटर मॉलिक्यूल ब्रेक करते हैं, दूसरा वाटर मॉलिक्यूल फिर से ब्रेक करते हैं, two H plus plus two electrons plus O two, ठीक है, half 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 O two, ये ओ टू आपस में कंबाइन कर जाएंगे और हमें एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल मिल जाएगा। यहाँ पे जो ये इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं ये किसके पास चले जाएंगे, ये आ जाएंगे हमारे इस रिएक्शन सेंटर के मैग्नीशियम के पास, यानी कि जो मैग्नीशियम से इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे थे वो अब रिप्लेस हो रहे हैं, तो ऐसा भी नहीं है कि अब मैग्नीशियम अपना डैमेज हो सकता है, ठीक है। तो अपना नॉन cyclic Photophosphorylation के अंदर एक करेक्टरिस्टिक फीचर क्या है कि यहाँ पे ऑक्सीजन इन्वॉल्विंग कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट होता है, और we can say in case of non cyclic photophosphorylation oxygen का इन्वॉल्वमेंट होगा, ऑक्सीजन निकलेगी और पानी की हमेशा ज़रूरत पड़ती है। लेकिन in case of cyclic photophosphorylation हम देखेंगे कि ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता, ठीक है भाई। चलिए तो अब यहाँ तक हम पहुंच गए थे, और यहाँ पे देखो बीच में यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, अपना एडीपी से एटीपी बन रहा है, यानी कि एटीपी का फॉर्मेशन दिखा रखा है, एनर्जी मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन दिखा रखा है। मैं आपको पहले एक बात कहना चाहूँगा कि भाई देखो ऐसे अपना डायरेक्टली एटीपी नहीं बनता। आप सोच रहे होंगे कि भाई अपना इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी से लो एनर्जी पे आ रहा है तो जो एनर्जी रिलीज हो रही है उसी से एटीपी बन जाएगा, नहीं, उससे एटीपी नहीं बनता। अपने जो पूरे कॉम्प्लेक्सेस जो होते हैं ये प्रेजेंट होते हैं कहाँ पे, मान लो ये थाइलाकॉइड है, ठीक है, तो थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं पी एस वन और पी एस टू, ओके। इन कॉम्प्लेक्स का क्या काम होता है, यहाँ पे जो एनर्जी रिलीज हो रही है ना, इस एनर्जी को यूज़ करके ये बाहर, बाहर जो स्ट्रोमा होता है, स्ट्रोमा में जो फ्लू, मतलब आपने पढ़ा था कि क्लोरोप्लास्ट है, क्रोमो-, क्रोमोप्लास्ट के अंदर क्लोरोप्लास्ट के बाहर प्रेजेंट होता है, यानी कि उसके इनर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है स्ट्रोमा, ठीक है, स्ट्रोमा प्रेजेंट होता है। तो स्ट्रोमा से एच प्लस आयंस को अंदर थाइलाकॉइड के अंदर ये पंप करते हैं और अंदर बहुत सारे एच प्लस आयंस या कह सकते हैं प्रोटॉन्स जो हैं इकट्ठे कर लेते हैं। हम आगे कीमोऑस्मोटिक में पढ़ेंगे कि यहाँ पे एक और कॉम्प्लेक्स होता है, जब इस कॉम्प्लेक्स के थ्रू एच प्लस आयंस निकलते हैं तो जो एनर्जी निकलती है ना, उस एनर्जी को यूज करके एटीपी बनाया जाता है। यहाँ पे एटीपी दिखा रखा है कि भाई बन रहा है, लेकिन ऐसे नहीं बनता है, है ना। तो इस चीज़ का अपन को ध्यान रखना है, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। आगे उसको देखेंगे वैसे डिटेल में, तो अभी अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा तो मत देखो, बस यहाँ पे देख लो कि कैसे इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहा है। इलेक्ट्रॉन पहुंच गया पी सेवन हंड्रेड के आसपास, मतलब उसके पास पहुंच गया, फोटो सिस्टम वन पे पहुंच गया। अब यहाँ पे फिर से लाइट पड़ रही है, इसके इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट होंगे, तो भाई इसका तो रिप्लेसमेंट मिल रहा है, इसका रिप्लेसमेंट तो पीछे से आ रहा है, किससे आ रहा है, पी एटी से। पी एटी का रिप्लेसमेंट नहीं था, तो पी एटी का रिप्लेसमेंट किससे किया गया, वाटर को स्प्लिट करके। तो स्प्लिटिंग ऑफ वाटर की हेल्प से ऑक्सीजन भी इवॉल्व हो रहा है और इलेक्ट्रॉन्स का भी रिप्लेसमेंट हो रहा है। तो अब इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से निकलेंगे, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास गए, यहाँ से आते हैं एफडी पे। एफडी का नाम हमने बताया था, फिर से लिख देते हैं फेरेडॉक्सिन। फेरेडॉक्सिन से फाइनली लास्ट में इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं किसके पास आ जाते हैं, एनएडीपी के पास। एनएडीपी जो होता है इलेक्ट्रॉन लेता है, साथ ही साथ आप ध्यान से देखिए जो वाटर के स्प्लिटिंग से अपने प्रोटॉन्स रिलीज हो रहे थे, ये प्रोटॉन्स भी, ये प्रोटॉन्स भी कहाँ पे जाते हैं, इस एनएडीपी के पास, ठीक है। और यहाँ पे टू एच प्लस लिख दीजिए, हमें यहाँ पे क्या मिलता है एनएडीपी से दो मॉलिक्यूल्स ऑफ एनएडीपीएच, ठीक है, दो मॉलिक्यूल्स ऑफ एनएडीपीएच यहाँ पे हमें मिल गए हैं, ठीक है भाई, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या बन गया, एनएडीपीएच। एनएडीपीएच तो डायरेक्टली बन जाता है, इसमें ऐसा कोई लॉजिक नहीं है कि भाई अपने प्रोटॉन ग्रेडियंट बनाना है, प्रोटॉन्स की कंसंट्रेशन बनानी है थाइलाकॉइड के अंदर, ऐसा कुछ नहीं है। ये डायरेक्टली बन जाते हैं। और कैसे बन रहे हैं आपने देख लिया, इलेक्ट्रॉन इसने एक्सेप्ट कर लिया और नीचे से प्रोटॉन्स जो थे वो भी इसके पास पहुंच गए। यहाँ पे गलती से फोटोन लिख दिया है, यहाँ पे प्रोटॉन्स होने थे, ठीक है। चलिए ओके भाई, तो ये था अपना नॉन cyclic Photophosphorylation. हमने यहाँ पे क्या क्या देखा कि दो फोटो सिस्टम्स इन्वॉल्व हैं, electron does not return to original place, electron यहाँ से निकल रहा है वापस यहीं पे नहीं आ रहा, ओरिजिनल प्लेस पे नहीं आ रहा, ठीक है। यहाँ पे एक ऑक्सीजन इन्वॉल्विंग कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट होता है, यहाँ पे ये प्रेजेंट है। इसमें ड्यूरिंग नॉन cyclic Photophosphorylation अपना एटीपी भी बनता है। बनने का प्रोसेस अलग है मान लिया, लेकिन यहाँ पे एटीपी बनता है, साथ ही साथ यहाँ पे एनएडीपीएच भी बन रहा है। जब हम cyclic Photophosphorylation देखेंगे तो वहाँ पे सिर्फ एटीपी बनता है। क्यों? क्योंकि यहाँ वहाँ पे उस केस में हमारे पास NADP terminal acceptor of electron नहीं प्रेजेंट होता, वहाँ पे एनएडीपी प्रेजेंट नहीं होता। अभी हम देखेंगे वहाँ पे इसकी जगह क्या होता है, लेकिन मैं कुछ ब्रीफ में पॉइंट्स बताना चाह रहा हूँ क्योंकि इन पॉइंट्स को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे जब दोनों cyclic Photophosphorylation के बीच में, तो अपने काम आएगा, ठीक है। चलिए इतना अपने ने समझ लिया है, आई होप कल वाला अच्छे से रिवीजन हो चुका होगा, ठीक है। और यहाँ पे वही डायग्राम है, जल्दी से क्विज कर लेते हैं। इस क्विज का आप लोगों को अच्छे से आंसर करना है। चलो तो क्विज का पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। नॉन cyclic Photophosphorylation में क्या क्या इन्वॉल्व होता है, P S one, P S two, ठीक है, stroma matrix, both A and B. Non cyclic photophosphorylation में क्या क्या इन्वॉल्व होता है ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए इसको मार्क करेंगे, फिर उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। ओके भाई, नॉन cyclic Photophosphorylation में हमने देख लिया, और यहाँ पे हमने अभी पीछे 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 वाली स्लाइड में पढ़ा था कौन कौन से फोटो सिस्टम इन्वॉल्व थे। जल्दी से इसको मार्क कर दो।
फिर इसके बाद हम cyclic Photophosphorylation देखेंगे, फिर दोनों का डिफरेंस देखेंगे और फिर जो अपने ने कुछ क्वेश्चंस बचे हैं वो देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, पहला electron acceptor non cyclic electron transfer में कौन सा होता है? साइटोक्रोम बी सिक्स एफ, प्लास्टोसाइनिन, ठीक है, और एन ए डी पी, और यहाँ पे क्या है, प्लास्टोक्विनॉन। जल्दी बताइए, ये कल वाला क्वेश्चन है सेम, तो जो बच्चे कल भी आए थे क्लास में उनको तो बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। नए वाले बच्चों को हमने यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया था कि भाई कौन सा पहला इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है, आप उसके हिसाब से मार्क कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे टाइम खत्म हो चुका है, ठीक है। आंसर देख लेते हैं, यहाँ पे अपने पहले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। तो जाहिर सी बात है भाई, देखो इसका आंसर तो बहुत ही ईजी था। नॉन cyclic Photophosphorylation में आप देख सकते हैं दोनों ही फोटो सिस्टम इन्वॉल्व हैं। दूसरे वाले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था कि कौन सा अपना पहला इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है in case of non cyclic photophosphorylation. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सिक्स एटी से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, ठीक है, और इसको यहाँ पे पहले तो ये रहा प्राइमरी एक्सेप्टर, अब प्राइमरी एक्सेप्टर तो ऑप्शन में दे नहीं रखा, तो जाहिर सी बात है कि हमें उसके बाद वाला सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे दे रखा है पी क्यू, और पी क्यू कौन सा होता है, प्लास्टोक्विनॉन, प्लास्टोक्विनॉन, और यहाँ पे साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स, फिर पीसी दे रखा है, पीसी क्या है, प्लास्टोसाइनिन, एफडी भी दे रखा था और एनएडीपी भी दे रखा था, ठीक है। चलो आगे आते हैं, यहाँ पे देखो एनएडीपी तो अपना किस में आता है, ये तो सबसे लास्ट में है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता। प्लास्टोसाइनिन अपना ये भी लास्ट में आता है, किसके, ऑफ P S two, P S one में प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के बाद आता है प्लास्टोक्विनॉन, तो ये अपना करेक्ट चॉइस होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब आते हैं हम यहाँ पे देखिए भाई cyclic Photophosphorylation पे, cyclic Photophosphorylation पे यहाँ पे पहला पॉइंट ध्यान से देखिए, यहाँ पे सिर्फ क्या इन्वॉल्व है, पी एस वन और we can say P S seven hundred, ठीक है। आपको यहाँ पे कहीं वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स नहीं दिख रहा और we can say oxygen evolving complex नहीं दिख रहा, तो ओ ई सी यानी कि ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स यहाँ पे एब्सेंट होता है, ठीक है। अब चलो वो वाला पॉइंट हम बाद में बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो हो क्या रहा है, इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे फोटो सॉरी फोटॉन्स यहाँ पे आए, या कह सकते हैं लाइट यहाँ पे आई, एंटीना मॉलिक्यूल्स ने लाइट अब्जॉर्ब करी, रिएक्शन सेंटर ने लाइट अब्जॉर्ब करी, और उसकी वजह से रिएक्शन सेंटर में अपना जो क्लोरोफिल मॉलिक्यूल प्रेजेंट था उसके मैग्नीशियम आयन से पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकले। ये पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हमारे कहाँ पे गए, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास गए। अब हायर एनर्जी लेवल पे चले गए, जाहिर सी बात है कि इलेक्ट्रॉन कोशिश करेगा लोअर एनर्जी लेवल पे आने की, तो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास वो कहाँ पे आया, एफडी के पास, ठीक है। यहाँ पे आ गया फेरेडॉक्सिन पे, ओके, फेरेडॉक्सिन पे आ गया।
अब यहाँ पे देखो, जब हम नॉन cyclic Photophosphorylation पढ़ रहे थे तो वहाँ पे फेरेडॉक्सिन के बाद क्या था, एनएडीपी था। यहाँ पे फेरेडॉक्सिन के बाद क्या है, प्लास्टोक्विनॉन है। तो दोनों में डिफरेंस देखो, दोनों में डिफरेंस देखो, यहाँ पे क्या आ रहा है, प्लास्टोक्विनॉन आ रहा है, तो इलेक्ट्रॉन अब प्लास्टोक्विनॉन के पास आ गए, ठीक है, साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास आ गए, साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स से पीसी यानी कि प्लास्टोसाइनिन पे आ गए, और प्लास्टोसाइनिन से वापस से अपना इलेक्ट्रॉन जो है किसके पास आ चुका है, रिएक्शन सेंटर के पास आ चुका है। इलेक्ट्रॉन जहाँ से निकला था वहीं पे पहुँच गया, यानी कि अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे रिटर्न कर रहा है। डेट मीन्स कि ये क्या है, एक cyclic Photophosphorylation है। साइक्लिक और नॉन साइक्लिक में बेसिक डिफरेंस यही है, मतलब वैसे तो बहुत सारे डिफरेंस है, लेकिन एक अगर इसको क्यों बोला जा रहा है साइक्लिक और नॉन साइक्लिक, तो रीज़न यही है कि साइक्लिक के केस में जहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलता है वहीं पे घूम फिर के वापस आ जाता है। Whereas in case of non cyclic आपने देखा था पी सिक्स एटी से इलेक्ट्रॉन निकला था, सेवन हंड्रेड के पास चला गया था, सिक्स एटी के पास तो कभी वापस ही नहीं आया, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स वापस आ जाते हैं, जाहिर सी बात है कि इलेक्ट्रॉन के रिप्लेसमेंट की जरूरत नहीं है, और इलेक्ट्रॉन के रिप्लेसमेंट की जरूरत नहीं है तो पानी की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ फॉर्मेशन दिखा रखा है किसका, एटीपी का, तो यहाँ पे एनएडीपीएच नहीं बनता। अब यहाँ पे एक पॉइंट लगाना है, ध्यान से लॉजिक लगाना है, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन इवॉल्व नहीं हो रही, पानी की जरूरत नहीं है, तो क्या हम कह सकते हैं हमारा जो नॉन साइक सॉरी cyclic Photophosphorylation है ये एनएरोबिक ऑर्गेनिजम्स में होता है, ठीक है। यानी कि एनारोबिक ऑर्गेनिजम्स जो अपने एनारोबिक बैक्टीरियाज होते हैं, एनारोबिक प्लांट्स जो हो गए, ग्रीन प्लांट्स या ग्रीन बैक्टीरियाज, उसके अंदर क्या होगा अपना cyclic Photophosphorylation, क्योंकि वो अपना ऑक्सीजन तो इवॉल्व करते नहीं है, हालाँकि खाना वाना वो भी बनाते हैं बट ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं करते। तो हमारे जो एनारोबिक बैक्टीरियाज हो गए उसके अंदर क्या मिलता है हमें, सिर्फ cyclic Photophosphorylation मिलता है। Whereas in case of aerobic bacteria जो ऑक्सीजन इवॉल्व करते हैं, जाहिर सी बात है कि जिनको ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, पानी की जरूरत पड़ती है, उसमें नॉन साइक्लिक और साइक्लिक दोनों चीज़ें होती हैं, ठीक है भाई। अब हम क्या करेंगे, इसके डिफरेंसेस लिखेंगे, कौन-कौन से पॉइंट्स हैं। आई होप आप लोगों को सबको साथ में याद हो चुके होंगे। यहाँ पे दे रखा है साइक्लिक और यहाँ पे नॉन साइक्लिक है। साइक्लिक में सबसे पहली बात भाई, यहाँ पे सिर्फ क्या इन्वॉल्व था, पी एस वन और we can say P S seven hundred, ठीक है। यहाँ पे क्या इन्वॉल्व था, पी एस वन भी था और पी एस टू भी था, यानी कि पी एस सिक्स एटी और पी एस सेवन हंड्रेड दोनों फोटो सिस्टम इन्वॉल्व थे। यहाँ पे, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ रहा था, ओरिजिनल पोजीशन पे आ गया था। In case of non cyclic photophosphorylation electron ओरिजिनल पोजीशन पे, ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं आया, ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं आया। दूसरा पॉइंट, मतलब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे क्या है, OEC, ऑक्सीजन इन्वॉल्विंग कॉम्प्लेक्स यहाँ पे नहीं होता। OEC, ऑक्सीजन इन्वॉल्विंग कॉम्प्लेक्स यहाँ पे प्रेजेंट होता है। यहाँ पे सिर्फ एटीपी का फॉर्मेशन होता है, यहाँ पे एटीपी भी बनता है, साथ साथ NADPH भी बनता है, ठीक है। और क्या क्या पॉइंट्स हो सकते हैं, एक बार पीछे देखते हैं, और कुछ पॉइंट्स हो सकते हैं अपने। ओके, एटीपी हो गया, इलेक्ट्रॉन्स हो गए, हाँ ठीक है। अच्छा, अब ये भी लिख सकते हैं कि वाटर की स्प्लिटिंग यहाँ पे नहीं होती, या यहाँ पे O2 इवॉल्व, O2 इवॉल्व नहीं होता। जाहिर सी बात है कि OEC प्रेजेंट नहीं है, ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट नहीं है, तो O2 भी इवॉल्व नहीं होगा। यहाँ पे हमारा O2 जो है ये इवॉल्व होता है, ठीक है। तो ये अपने कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं, आपको हर बुक में यही पॉइंट्स दिखाई देंगे between cyclic and non cyclic photophosphorylation के बीच में। तो डिफरेंसेस ज़रूरी हैं, इन सब चीज़ों को याद रखना है। एक फिर से क्विज करते हैं, वो अपनी क्विज जो है cyclic Photophosphorylation के ऊपर बेस्ड है। चलो ठीक है, यहाँ पे देखो क्विज का पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। Cyclic photophosphorylation involves PS1, PS2, PS1 and PS2, या सिर्फ P दे रखा है, ठीक है। तो क्या आंसर होगा आपको ये बताना है। चलिए बताइए, आंसर बताओ भाई इसका। यहाँ पे अपना साइक्लिक और नॉन cyclic Photophosphorylation खत्म हो गया है। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे कीमोऑस्मोटिक थ्योरी, जहाँ पे हम जानेंगे कि ये जो एनर्जी रिलीज हो रही है इलेक्ट्रॉन के नीचे आने से, इस एनर्जी से कैसे एटीपी बनाया जा रहा है, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है और फिर आप चीज़ों को रिलेट करना लग जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Photosystem usually involve in both cyclic as well as non cyclic photophosphorylation is. कौन सा फोटोसिस्टम दोनों साइक्लिक में भी और नॉन साइक्लिक में इन्वॉल्व होता है, ठीक है। 1, 2, बोथ ए एंड बी, या पी दे रखा है यहाँ पे 890, तो एक पॉइंट तो मैं ही, मतलब एक ऑप्शन तो हम ही हटा देते हैं, पी 890 तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। बोथ ए एंड बी भी नहीं हो सकते, आइदर 1 होगा या 2 होगा। अब तुम्हें दो ऑप्शन में से select option, uh, correct option select करना है। चलिए टाइम हो चुका है, आते हैं पहले क्वेश्चन पे। फोटोसिस्टम, यहाँ पे cyclic Photophosphorylation में क्या इन्वॉल्व होता है, तो जिस बच्चे ने ये वाला आंसर करेक्ट कर दिया है तो वो दूसरा वाला भी आराम से करेक्ट कर देगा। ऑप्शन नंबर 1 है इसका answer. Photosystem involve in both, तो पी एस वन जो होता है ये हमारा साइक्लिक के अंदर भी और नॉन साइक्लिक के अंदर दोनों में इन्वॉल्व होता है। हालाँकि पी एस टू यानी कि सिक्स ए टी ये सिर्फ किसमें होता है, in case of non cyclic होता है, नॉन cyclic Photophosphorylation में। ओके, चलिए आगे आते हैं। यहाँ पे देखो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा मेटल आयन इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है क्लोरोफिल का, ठीक है। तो क्लोरोफिल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, बार बार ही हम रिपीट कर रहे हैं, मैग्नीशियम प्रेजेंट होता है।
आगे यहाँ पे आते हैं, which pigment acts directly to convert light energy to chemical energy. कौन सा पिगमेंट जो होता है वो डायरेक्टली कन्वर्ट करता है लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी। सिंपल टर्म्स में कौन से पिगमेंट से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, तो क्लोरोफिल ए, बी, जेंथोफिल और कैरोटेनॉइड। तो रिएक्शन सेंटर पे कौन सा पिगमेंट प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल ए होता है। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे आंसर क्या होगा, क्लोरोफिल ए होगा। <coughs> सॉरी, ऐसे ही देखो कुछ और क्वेश्चन, <coughs> कुछ और क्वेश्चन है। Which range of wavelength is called photosynthetically active radiations. तो फोटोसिंथेटिक एक्टिवली रेडिएशंस कौन से होते हैं, इसके बारे में भी हमने पिछली क्लासेस में पढ़ा है। 400 से 700 नैनोमीटर वाला जो रीजन होता है, ठीक है, लाइट का, वो फोटोसिंथेटिक एक्टिवली रेडिएशन कहलाता है, क्योंकि उसी रीजन में PHOTOSYNTHESIS होता है। ओके, आगे यहाँ पे देखो, splitting of water is associated with, बताओ स्प्लिटिंग ऑफ वाटर जो थी वो कहाँ पे हो रही थी। यहाँ पे देखो भाई, फोटोसिस्टम 1 एंड 2 दोनों के साथ नहीं थी, फोटोसिस्टम 2 के साथ थी, ठीक है। और फोटोसिस्टम 2 जो होता अपना वो कहाँ पे प्रेजेंट था, इनर सरफेस ऑफ थाइलाकोइड। देखो 1 तो हो ही नहीं सकता, स्प्लिटिंग ऑफ जो अपना वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स था या ऑक्सीजन इन्वॉल्विंग कॉम्प्लेक्स जो था वो किसके पास प्रेजेंट था, फोटोसिस्टम 2 के पास, यानी कि पी सिक्स एटी के पास। 1 तो हो ही नहीं सकता। ल्यूमन ऑफ थाइलाकोइड में भी नहीं होता, ठीक है। बचा यहाँ पे क्या है, बोथ फोटोसिस्टम 1 और 2 दोनों के साथ भी नहीं होता, एक के साथ ही होता है। Inner surface of thylakoid membrane, inner surface पे क्यों, क्योंकि पी सिक्स एटी जो है ये प्रेजेंट होता है इनर सरफेस पे, और इसके साथ ही प्रेजेंट होता है OEC, ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स, तो वो भी कहाँ पे प्रेजेंट होगा, इनर सरफेस पे ही प्रेजेंट होगा। आगे आते हैं, the correct sequence of flow of electrons in light reaction. Correct sequence क्या होगा फ्लो ऑफ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नीट लेवल पे भी ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे ध्यान से देखना है, पहले दे रखा है पी एस टू, ठीक है, उसके बाद दे रखा है प्लास्टोक्विनॉन, उसके बाद दे रखा है प्लास्टोक्विनॉन। पी एस टू से इलेक्ट्रॉन, ठीक है, प्लास्टोक्विनॉन पे चला गया, साइटोक्रोम्स पे चले गए, पी एस वन फेरेडॉक्सिन। ये अपना आंसर करेक्ट हो सकता है क्योंकि हमने यहाँ पे देखा था, यहाँ पे पी एस टू था, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन गया तो क्या आया, प्लास्टोक्विनॉन, साइटोक्रोम, पीसी, पी एस वन, ठीक है, फिर यहाँ पे ऊपर इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे एफ ई, यहाँ पे एन ए डी पी, ये इलेक्ट्रॉन का फ्लो था। पी एस वन से प्लास्टोक्विनॉन, तो पी एस वन से अगर इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो सबसे पहले तो फेरिडॉक्सिन के पास आएगा। अगर cyclic Photophosphorylation हो तो cyclic Photophosphorylation में भी क्या होता है, यहाँ पे अपना प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, यहाँ पे क्या होता है एफ ई, फिर पी क्यू, फिर साइटोक्रोम, फिर पी सी और फिर से वापस यहाँ पे। तो पी एस वन से भी अगर इलेक्ट्रॉन निकलता है तो सबसे पहले फेरेडॉक्सिन के पास जाना चाहिए था, यानी कि ये वाला सीक्वेंस तो गलत है। P S one ferredoxin P S two, P S one से इलेक्ट्रॉन कभी फेरेड पी एस टू के पास नहीं आता, एन ए डी पी जो होता है उसको एक्सेप्ट कर लेता है, अपने पास रख लेता है। ये वाला ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो गया। पी एस वन प्लास्टोक्विनॉन और साइटोक्रोम फिर से दे रखा है, देखो पी एस वन ये रहा। पी एस वन से मैंने पहले ही बोला था कि सबसे पहले इलेक्ट्रॉन किसके पास जाएगा, फेरेडॉक्सिन के पास जाएगा, फिर प्लास्टोक्विनोन के पास जाएगा, ठीक है। और ये कह रहा है कि पी एस वन से पी एस टू पे, तो पी एस वन से पी एस टू पे तो जाता ही नहीं है, पी एस वन से पी एस टू पे तो जाता ही नहीं है। बचा हमारे पास सिर्फ एक option, P S two, P S two, plastoquinone, plastoquinone, cytochrome, cytochromes, फिर उसके बाद पी सी में एब्सेंट है, पी सी मिसिंग है, फिर यहाँ पे P S one, P S one, ferredoxin, ferredoxin. तो कंप्लीट या करेक्ट सीक्वेंस अपना कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे चलो कुछ और क्वेश्चंस हैं लेकिन अपनी क्लास को इस बच रही है, पहले उसको खत्म कर लेते हैं, ठीक है, फिर इन क्वेश्चंस को हम कल भी देख लेंगे। चलो तो लास्ट क्वेश्चन करवा लेते हैं जल्दी से। लास्ट क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर किसके साथ एसोसिएटेड है, ठीक है। तो उसका हमने आंसर आपको बताया था, सेम क्वेश्चन हमने करा था, ऑप्शन थोड़े नहीं, ऑप्शन भी ऑलमोस्ट सेम ही है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे आपको मार्क करना है। अच्छा हुआ हमने ये वाला क्वेश्चन कर लिया था, ठीक है। स्प्लिटिंग ऑफ वाटर या कह सकते हैं अपना ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स जो है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, फोटोसिस्टम वन के साथ, दोनों के साथ, ल्यूमन में प्रेजेंट होता है या inner surface of thylakoid membrane में। चलिए बताइए इसका आंसर। नेक्स्ट पे आते हैं, which metal ion is constituent of chlorophyll. तो क्लोरोफिल के अंदर कौन सा मेटल आयन प्रेजेंट होता है ये आपको बताना है, तो ये भी बहुत ज्यादा इजी है, है ना। चलिए इसको मार्क कर दीजिए। चलो भाई, which metal ion is constituent of chlorophyll, तो यहाँ पे आयरन, कॉपर, मैग्नीशियम, ठीक है। स्पेलिंग अच्छा, स्पेलिंग थोड़ी गलत हो गई, यहाँ पे एम मैग्नीशियम है, ठीक है, मैग्नीशियम आ रहा है वो मैग्नीशियम है। चलो ओके, टाइम यहाँ पे हो गया है खत्म, ठीक है। जल्दी से यहाँ पे आंसर्स देख लेते हैं। स्प्लिटिंग ऑफ वाटर ऑलरेडी हम ये वाला क्वेश्चन कर चुके हैं, inner surface of thylakoid membrane, फिर से समझाने की जरूरत नहीं है। नॉर्मली मैं कह देता हूँ कि ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स जो हमारा पी एस टू के साथ एसोसिएटेड होता है, पी एस टू कहाँ पे प्रेजेंट है, inner surface of thylakoid membrane, इसलिए ये भी कहाँ पे प्रेजेंट होगा, inner surface of thylakoid membrane. Next, which metal ion is constituent of chlorophyll, तो मैग्नीशियम, यहाँ पे स्पेलिंग गलत थी, ऑप्शन सी जो है एकदम करेक्ट चॉइस है। ओके, एक दो क्वेश्चंस और यहाँ पे देख लेते हैं हम।
हम्म, चलो ये वाला देखो, टू एच टू ओ, इसका जब ब्रेक हुआ तो हमें यहाँ पे क्या मिला, फोर एच प्लस आयंस, ऑक्सीजन और फोर इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है भाई, based on above equation answer the following questions. Where does this reaction takes place in plants? तो थाइलाकॉइड में होती है रिएक्शन ये वाली, ठीक है, इनर सरफेस ऑफ थाइलाकॉइड कह सकते हो। What is the significance of this reaction? इस रिएक्शन का सिग्निफिकेंस क्या है? तो भाई ये जहाँ पे जो ये इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स रिप्लेस करते हैं उन इलेक्ट्रॉन्स को जो हमारे रिएक्शन सेंटर ऑफ पी सिक्स एटी से निकल रहे हैं। पहला तो पॉइंट ये लिख सकते हो। अगर आपको और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देनी है तो आप ये भी बोल सकते हैं कि भाई ये देखो, ये जो अपना प्रोटॉन्स होते हैं, ये प्रोटॉन्स एन ए डी पी के पास जाते हैं ऑफ पी एस वन और उसके साथ कंबाइन करके क्या बनाते हैं, एन ए डी पी एच बनाते हैं। और ऑक्सीजन का सिग्निफिकेंस तो आपको पता ही है, ठीक है, PHOTOSYNTHESIS के दौरान ऑक्सीजन जो है लाइट रिएक्शन में रिलीज होता है। ओके भाई, चलो यहाँ पे देखो क्लोरोफिल ए क्या है, अपना प्राइमरी पिगमेंट है for light reaction. What are accessory pigments, what is their roles. Chlorophyll A को छोड़ करके जितने भी अपने पिगमेंट्स प्रेजेंट हैं, क्लोरोफिल बी, जेंथोफिल्स, कैरोटिनॉइड्स, हमने आपको पहले भी बताया था, सब एसेसरी पिगमेंट्स में आते हैं। इनका रोल क्या होता है, they are also known as antenna molecules. जो डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट होती है उसको एब्जॉर्ब करके किसके पास भेज देते हैं, क्लोरोफिल ए के पास भेज देते हैं। ठीक है भाई, तो ये सारे क्या हैं, एसेसरी पिगमेंट्स हैं, एंटीना मॉलिक्यूल्स हैं। क्या काम है, लाइट एब्जॉर्ब करके क्लोरोफिल ए के पास भेजते हैं और कहीं ना कहीं क्लोरोफिल ए को एक्सेसिव लाइट से भी, मतलब लाइट से डैमेज ना हो, उस चीज़ से भी प्रोटेक्ट करते हैं। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट यहाँ पे डायग्राम है, इसकी लेबलिंग करने की क्वेश्चन, कोशिश करना बहुत ज़्यादा ईजी है। ठीक है, पहली बात तो देखते ही पता लग रहा है कि cyclic Photophosphorylation है, बस लेबलिंग करने की कोशिश करना, कोई दिक्कत आती है तो हम इसको कल करवा ही देंगे। ठीक है, कुछ खास यहाँ पे मुश्किल है नहीं। cyclic Photophosphorylation में कौन सा रिएक्शन सेंटर होता है, पी डैश मेंशन कर रखा है, यहाँ पे क्या होता है, कौन सी चीज़ हमारा रिएक्शन सेंटर एब्जॉर्ब करता है उसके बारे में बताना है। बहुत ही ज़्यादा ईजी है, इसको कर लेना। मिलते हैं हम कल सेम टाइम पे। ठीक है, कल हम पढ़ने वाले हैं कीमोस्मोटिक थ्योरी, जहाँ पे हम जानेंगे कि कैसे इस एनर्जी से प्रोटॉन ग्रेडियंट बनता है और कैसे हमारा एटीपी फॉर्मेशन होता है। तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए सबको bye bye and thank you so much.